इस लेक्चर के अंदर हम एक सिंपल Neural network जो है उसे डिज़ाइन करने वाले हैं एंड uh, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। कोड की नोटबुक आपको मिल जाएगी, कोड को समझिएगा मेरे साथ and then we will see के Neural network जो बनता है उसके अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। स्क्रीन मैं अपने आपके साथ शेयर कर देता हूँ और let me show you, यहाँ पे एक इशू है स्क्रीन का। I will just okay here, now you can see my screen. और इस स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो Neural network है उसकी हम बात कर रहे हैं और Neural network को हम डिज़ाइन करेंगे। सबसे पहली चीज़ मैंने उसी नोटबुक के अंदर जो छः माह का हमारा गिटहब का पूरे का पूरा रेपो है उसी के अंदर मैं इसको ऐड करूँगा। नंबर एट्थ पे मैंने deep learning with TensorFlow का एक फोल्डर बना दिया है। पहला जो नोटबुक है वो है सिंपल Neural network की, दूसरी मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन की हम देखेंगे। सो सिंपल Neural network को पहले देखते हैं हमारे पास कैसे बनता है। मैंने यहाँ से TensorFlow का एनवायरनमेंट जो मैंने इंस्टॉल किया था, मेरा मैकबुक है तो इस वजह से मुझे डिफरेंट किस्म का एनवायरनमेंट इंस्टॉल करना पड़ा और अगर किसी को इंस्टॉलेशन की समझ नहीं है तो प्लीज़ गो अहेड और प्रीवियस लेक्चर्स को देख लें। तो पांडास, सीबॉर्न और साइकिट लर्न ये तो ज़रूर करनी है जब भी आपने TensorFlow को इंस्टॉल करना है, ठीक है। नमपाई और जितनी भी लाइब्रेरीज हमने पहले यूज़ की हैं। अच्छा जी, मैं इसको रन करता हूँ। अगर ये पहली कमांड रन कर जाती है इसका मतलब है कि आपका TensorFlow जो है वो काम कर रहा है, ठीक है। So it will take some time for me because whenever you install something और उसके बाद आप इसको फर्स्ट टाइम यूज़ करें, sometime it takes a lot of effort to start the program. तो यहाँ पे ये स्टार्ट हो गया जनाब, पांडास को हमने स्टार्ट किया और यहाँ पे अब इस कोड को पहले समझ लीजिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएं, फिर मैं आपको नोटबुक अभी दे दूंगा और आप लाइव जाके इसको देख सकेंगे। सो, मैं हमेशा जब भी Neural network बनाता हूँ तो मैं वार्निंग्स को इग्नोर कर देता हूँ। तो ये कमांड तो वार्निंग्स को इग्नोर करने के लिए मैंने टाइटैनिक का डेटा सेट लोड कर लिया, ठीक है। डेटा सेट को प्री प्रोसेस कर लिया। मैंने क्या किया, जो हमारे पास सबसेट जहाँ जहाँ पे एज और एम्बार्क्ड का कॉलम था मिसिंग वैल्यूज़ का, उसको मैंने निकाल दिया। I know कि एज के अंदर जो काफ़ी ज़्यादा मिसिंग वैल्यूज़ हैं, but I just remove that those rows, ठीक है, जहाँ जहाँ पे एज की वैल्यूज़ हैं। सिर्फ आपको सिंप्लीफाई बताने के लिए आप इसको किसी और तरीके से भी इम्प्यूट कर सकते हैं, but I just put one line of code just to show you कि आपने डेटा को प्री प्रोसेस कर लिया, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे इनकोडिंग कर ली using pandas get dummies function, ठीक है। तो ये भी इनकोडिंग की एक टाइप है। आप क्या करते हैं, जितने भी आपके कैटेगोरिकल वेरिएबल हैं उनको मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, हमने टाइटैनिक के जितने भी वेरिएबल्स हैं उनको हमने यहाँ पे इनकोड कर दिया। तो पहला स्टेप प्री प्रोसेसिंग का ड्रॉपिंग रोज़, और यहाँ पे हमने टाइटैनिक के गेट डमीज करके उसे इनकोड कर दिया। फिर मैंने यहाँ पे फीचर्स को सिलेक्ट कर लिया, एक्स में जो रखने हैं उनको मैंने नेम दे दिए सभी के सभी को।
और जो वाई में रखने हैं उनको सेपरेटली मैंने नेम दे दिए। तो अगर आप गौर करें तो हमारे पास टाइटैनिक डॉट ड्रॉप, यानी कि टाइटैनिक में जितने भी ये दूसरे कॉलम्स हैं इनको मैंने ड्रॉप कर दिया। इसके अलावा जितने बचे हैं वो मैंने यहाँ पे सेव कर लिए एक्स के अंदर, यानी कि सर्वाइव्ड भी नहीं है, अलाइव भी नहीं है, एम्बार्क टाउन भी नहीं है, एडल्ट मेल भी नहीं है, अलोन भी नहीं है। ये पांच के पांच जो कॉलम्स हैं मैंने रिमूव कर दिए और वाई में मैं ले आया सिर्फ और सिर्फ सर्वाइव्ड। ये मेरी थ्योरी कहती है कि ये वाले पांच कॉलम्स जो हैं वो एक्स के अंदर नहीं होने चाहिए। और जैसे मैंने एक्सिस लिखा यहाँ पे ये कॉलम को शो करता है, अगर मैं ज़ीरो लिखता एक्सिस को तो ये रोज़ को शो करता। तो यहाँ पे आपको समझ आ जी आ गई कि हमने कॉलम्स को रिमूव कर दिया। And then train test split कर लिया हमने और आप देख सकते हैं एटी ट्वेंटी की रेशो पे और रैंडम स्टेट फोर्टी टू लगा दी। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हो गया और यहाँ पे स्टैंडर्डाइज कर लिया डेटा को स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ करके। तो फिट ट्रांसफॉर्म लगा के X train and X test इन दोनों को हमने स्टैंडर्डाइज कर लिया, यानी कि स्केल भी कर लिया। तो मैंने क्या किया, सबसे पहला हमने वार्निंग्स को रिमूव किया, जो एक आपका अपना फंक्शन अगर आप यूज़ करना चाहें वरना नहीं। Load the data set, pre processing मैंने यहाँ पे ये सारी की सारी प्री प्रोसेसिंग कर ली, स्प्लिट कर लिया, फीचर्स को सिलेक्ट कर लिया, डेटा को स्केल भी कर लिया। यहाँ तक आपका डेटा तैयार है टू रन इनटू अपकमिंग जो आपका neural network है। तो अगर आप एक्स एंड वाई देखें तो यहाँ पे आपका डेटा सारे के सारा प्री प्रोसेस हो गया। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि steps before creating a neural network, pre-process the data, असल में ये प्री प्रोसेसिंग की है हमने डेटा सेट की, तो मैं यहाँ पे ये लिख देता हूँ ताकि आपको ये क्लियर रहे। अच्छा, डेटा सेट की प्री प्रोसेसिंग हो गई। नेक्स्ट थिंग इज हमने तीन, दो लेयर बनानी, क्योंकि सिंपल Neural network के अंदर हिडन लेयर्स को हम नहीं शो करते, तो मैंने हिडन लेयर्स को यहाँ से वैसे हिडन कर दिए। इनपुट लेयर हमने बनाई, तो हम क्या करेंगे, TensorFlow के अंदर केरास के थ्रू, जो एक लाइब्रेरी मैंने आपको बताया भी है, TensorFlow और केरास दोनों इकट्ठी हो गई हैं। केरास के थ्रू आप लेयर्स निकालते हैं और उनमें से डेंस लेयर निकालते हैं। डेंस लेयर क्या होती है, जो एक लेयर में डिफरेंट न्यूरॉन्स एक दूसरे के ऊपर स्टैक होते हैं, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे उनको बोला कि दस जो है यहाँ पे इसकी वैल्यू रख दो और इसमें एक्टिवेशन फंक्शन रेलू रख दो और इनपुट शेप उसकी वो ले लो जो हमारे पास अगर एक्स ट्रेन की शेप ली जाए वो वाली हमारे पास शेप है। अगर मैं आपको शेप बताऊँ यहाँ पे तो X underscore train dot shape, ये आपके पास शेप है, ये आपके पास अठारह कॉलम्स हैं अगर देखा जाए तो। अगर मैं इसकी स्ट्रिंग वन रखूँगा तो ये अठारह है, या तो आप खुद से अठारह लिख दें, ठीक है, जो आपके पास टोटल कॉलम है। नहीं लिखना अठारह तो आप यहाँ पे उसकी शेप का वन स्ट्रिंग के साथ कॉलम दे दें। तो मैंने शेप को यहाँ पे यूज़ किया and that's what I wrote here, ठीक है। सो ये इनपुट लेयर हमारी पहली बन गई जिसके अंदर आपके पास इनपुट शेप है, यानी कि शेप क्या रखनी है। शेप का मतलब होता है कि कितनी आपने उसके अंदर जो है वो न्यूरॉन्स को स्टैक करवाना है, ठीक है। डेंस लेयर है और 10 हमारे पास न्यूरॉन्स हैं। यहाँ पे बेसिकली अगर हम देखें तो एक्टिवेशन फंक्शन रेलू है। अब इनपुट के अंदर आप कॉलम की शेप ज़रूर देते हैं। जब मैंने आपको बताया कि हर कॉलम के वेट्स एंड बाइसेस हमारे पास आगे जाएंगे और वो रेलू एक्टिवेशन फंक्शन यहाँ पे यूज़ होगा। एक्टिवेशन फंक्शन क्या होते हैं इसको हम ज़रूर देखेंगे, but for now please have a look कि हम आगे क्या करते हैं। आप ये हिडन लेयर को भूल जाएं क्योंकि सिंपल Neural network की एग्जांपल है। अगर आप देखें यहाँ पे तो इस वजह से हमें हिडन लेयर्स जो हैं वो नहीं देख सकते, and that's why I am not going to show you कि हिडन लेयर्स किस तरीके से काम करती है, ठीक है। वो हम अगले मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन में देखेंगे। फिर मैंने यहाँ पे बनाई आउटपुट लेयर। आउटपुट लेयर उसी तरीके से डेंस है और मैं चाहता हूँ कि वन वैल्यू मेरे पास आए। एक्टिवेशन फंक्शन मैंने सिग्मॉइड रख दिया, तो ये मेरे पास एक्टिवेशन फंक्शन भी आ गया, इनपुट लेयर और आउटपुट लेयर भी होगी। इनपुट लेयर में भी हमने एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ किया और आउटपुट लेयर के अंदर भी एक्टिवेशन फंक्शन हमने यूज़ किया। रीज़न क्या है, क्योंकि ये सिंपल Neural network हमारे पास है, तो इनपुट एंड आउटपुट लेयर हमारे पास बन गई। दो लेयर्स हमारे पास बन गई हैं, एक की वैल्यू जो है हमारे पास 10 न्यूरॉन्स की और यहाँ पे सिर्फ एक वैल्यू हमारे पास आउटपुट लेयर जो है वो आउटपुट करेगी। यहाँ से हमारी जो वैल्यू है वो जितने भी हमारे पास इनपुट शेप होगी उसके हिसाब से यहाँ पे आउटपुट होगी। खैर हम यहाँ पे क्या करेंगे, मॉडल में सबसे पहले हमने सिक्वेंशियल केरास का मॉडल लेना है, यानी कि T F dot Keras dot models dot sequential. Layers हमने पहले बना लिया, सिर्फ लेयर्स को यहाँ पे आपने लिखना है एक लिस्ट के अंदर, इनपुट लेयर, आउटपुट लेयर, और ये आपके पास सिंपल Neural network बन गया। अगर आप हिडन लेयर भी लिखना चाहें you can do that as well, क्योंकि ये सिंपल Neural network है, इस वजह से मैं हिडन लेयर्स यहाँ पे बना ही नहीं रहा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कंपाइल करेंगे। यहाँ पे हमने कर लिया क्रिएट द मॉडल, ठीक है, या बिल्ड द मॉडल। यहाँ पे हम कंपाइल कर रहे हैं। कंपाइल में क्या होता है, मॉडल डॉट कंपाइल, क्योंकि हमने ये मॉडल ऑलरेडी बना लिया है जिसके अंदर Neural network की डिफरेंट लेयर्स हैं, ठीक है। अब हमने मॉडल डॉट कंपाइल करना है। ऑप्टिमाइज़र जो है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो बैक एंड फोर्थ जाके ऑप्टिमाइज़ करे आपके वेट्स एंड बाइसेस को और आपकी एक्यूरेसी इंप्रूव करे, वो है एडम ऑप्टिमाइज़र। लॉस का जो आपके पास फंक्शन है that is called binary cross entropy, और मैट्रिक्स जो है मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक्यूरेसी को। रीज़न क्या है, क्योंकि ये हमारी जो प्रॉब्लम है ये हमारे पास सर्वाइव्ड को हम क्लासीफाई कर रहे हैं और ये एक बाइनरी क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है। तो मैं यहाँ पे बाइनरी क्लासिफिकेशन की वजह से यहाँ पे एक्यूरेसी लिखता हूँ और यहाँ पे हमने बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी लिखी क्योंकि बाइनरी क्लासिफिकेशन है, वरना हम क्रॉस एंट्रोपी लिखते, ठीक है। तो इट डिपेंड्स कि आप कौन सा यहाँ पे एडम ऑप्टिमाइज़र या बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी या कौन सी चीज़ यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमने क्या किया, बिल्ड किया मॉडल को, लेयर्स पहले डिफाइन की, ठीक है, और फिर उसके बाद हमने लेयर्स को कंपाइल किया। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ डिफाइंड द लेयर्स layers of the model, और यहाँ पे मैं कहूँगा compile the layers into a model. यहाँ पे हमने वो कर लिया और एट द एंड हमने क्या किया, यहाँ पे बल्कि मैं लिखता हूँ combine the layers into a model, और यहाँ पे हमने मॉडल को कंपाइल कर लिया। मैं इसको रन करता हूँ, जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई थी सारी की सारी यहाँ पे आ गई। क्योंकि मैं Apple M one Max use कर रहा हूँ, बत्तीस जी बी वाली चीज़ जो है मेरे पास मशीन है, that's why it's giving me somehow metal device option. तो अगर आपके पास ये वार्निंग आ रही है, it it must be different laptop. Warning नहीं आ रही तो it must be different laptop, so don't worry about that. अगर आपके पास ये मॉडल कंपाइल करने के बाद कुछ रिजल्ट थोड़ा सा डिफरेंट भी आए। अच्छा जी, हमने यहाँ पे मॉडल को कर लिया कंपाइल और बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी के साथ मैट्रिक्स मैंने कौन सा यूज़ किया, एक्यूरेसी को। हम क्या कर सकते हैं, अ, ये मैंने पहले ही कंपाइल ऊपर ही कर लिया तो मैं यहाँ पे इसको रिमूव कर देता हूँ। अब हमने करना है ट्रेन द मॉडल, तो मॉडल डॉट फिट वही चीज़ है सारी साइकिट लर्न वाली, model dot fit X train पे करना है, वाई ट्रेन पे करना है, एंड ईपॉक्स यहाँ पे बता देने हैं। जैसे मैंने सौ ईपॉक्स बताए, यानी कि सौ दफ़ा हमारी जो है वो चीज़ें मूव करें। बल्कि मैं इसको सौ के बजाय दस लिख देता हूँ ताकि ये फास्टर काम करे। बैच साइज़ बत्तीस है या चौंसठ आप रख देते हैं या एक सौ अट्ठाईस, यानी कि कितने नंबर ऑफ सैम्पल्स आपने एक ही दफ़ा में आगे लेके जाने हैं। वर्बोस का मतलब ये होता है कि वर्बोस का, अ, फंक्शन बेसिकली इस वजह से हम यूज़ करते हैं कि ये जो आउटपुट आपके पास नीचे शो होगी ये कितनी मिनिमाइज रखनी है या कितनी मैक्सिमाइज करनी है, मैं भी आपको समझाता हूँ उसको भी, ठीक है। और फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, लॉस और एक्यूरेसी को यहीं पे मॉडल को वैल्यूएट करते हैं। बाय द वे मैं ट्रेनिंग द मॉडल पहले आपको बता देता हूँ, फिर उसके बाद हम यहाँ पे एवेल्यूएशन देखेंगे। Just a minute, evaluating the model. So यहाँ पे चेक करें जनाब, ट्रेनिंग द मॉडल के अंदर हम क्या करने वाले हैं, model dot fit X train Y train पे ई पॉक्स हमने बताने हैं, जो इटरेशंस हैं, बैच साइज बताना है और वर्बोस बतानी है। अच्छा, ये दोनों चीज़ें ना भी बताएं डजेंट मैटर, लेकिन ये मैटर करता है। और अगर आपको समझ नहीं आती कि कौन-कौन सी हम चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं, तो आप मॉडल के अंदर भी जाके उसके फंक्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पास डिफरेंट किस्म के ऑप्शंस आ जाएंगे, and then you can see that. या हम, अ, जो TensorFlow की लाइब्रेरी उस पर भी देख सकते हैं। बाय द वे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप चेक करें, ये जो मेरे पास ईपॉक्स रन कर रहे हैं, ये दस ईपॉक्स रन किए, ठीक है। पहली इटरेशन में लॉस था मेरे पास पॉइंट सेवन टू और एक्यूरेसी थी पॉइंट सिक्स वन। अब जैसे ही मैं पहली इटरेशन से अगली इटरेशन में जाऊंगा, आप देख रहे होंगे एक्यूरेसी इंप्रूव कर रही है, point six six, point seven one, point seven six, point seven seven, point seven eight, point seven nine, यानी कि अस्सी फीसद एक्यूरेसी यहाँ पे होगी और इक्यासी फीसद एक्यूरेसी यहाँ पे होगी। So you can see that कि हर इटरेशन के बाद आपकी एक्यूरेसी बढ़ रही है, यहाँ पे पॉइंट नोट कर लें, एक्यूरेसी क्यों बढ़ रही है? Because some, someone is actually optimising the model कि आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज करे और लॉस कम हो, ठीक है। सो वही चीज़ आपको यहाँ पे मैं बताता हूँ कि लॉस आपका बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी के थ्रू कैलकुलेट हो रहा है। एडम क्या कर रहा है, लॉस को ऑप्टिमाइज करके आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज कर रहा है। तो आप देख रहे होंगे कि लॉस यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है point seven two, point six five, point five nine, या आपके पास पॉइंट फाइव सिक्स आ रहा है, या पॉइंट फाइव थ्री आ रहा है, या पॉइंट फाइव वन आ रहा है। तो इससे नीचे नीचे जाते जाते पॉइंट फोर फाइव है। तो लॉस आपका कम हो रहा है नीचे की तरफ और एक्यूरेसी आपकी बढ़ रही है जब आप नए से नए ईपॉक चलाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो एक और पॉइंट है वो ये है कि आप जो यहाँ पे एक्यूरेसी और लॉस को गौर से देखें कि हमारे पास दस ईपॉक्स के बाद यानी कि टेन इटरेशंस के बाद ये आंसर आ रहा है। अगर मैं इसी चीज़ को फिफ्टी इटरेशंस के बाद देखना चाहूँ, यहाँ पे एक्यूरेसी देख लें कि point eight one accuracy, point four five आपके पास लॉस था। मैं इसको रन करता हूँ, रन किया मैंने, आप चेक कर सकते हैं कि फिफ्टी ईपॉक्स हमारे चलेंगे और ये चल रहे हैं। And then you can see कि हर एक के बाद आपकी जो एक्यूरेसी है पॉइंट एट टू हो गई है और यहाँ पे पॉइंट फोर जीरो हो गया, यानी कि स्टिल इट्स इम्प्रूविंग, ठीक है। सो आप इसका मतलब ये है कि जितने ईपॉक्स बढ़ाते जाएंगे आपकी एक्यूरेसी जो है वो बढ़ती जाएगी। यहाँ पे चेक कीजिएगा, ये मैंने अब चलाए हैं जनाब हंड्रेड ईपॉक्स। आप चेक कीजिएगा यहाँ पे मेरे पास जो एक्यूरेसी आती है, लेट्स सी हंड्रेड की कितनी आती है, एंड इट्स टेकिंग टाइम क्योंकि neural network है, Deep Learning पे हम काम कर रहे हैं तो it will take a lot of time. मेरे पास पॉइंट एट टू है, कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा फ्रॉम सिक्सटी अंटिल दिस पॉइंट। और अगर आप टेक्स्ट एडिटर के अंदर इसको या स्क्रोलेबल एलिमेंट्स के थ्रू भी देखना चाहें तो आपको ये नज़र आएगा कि जो हमारे पास लॉस पॉइंट एट टू है, सॉरी एक्यूरेसी पॉइंट एट टू है, एक पॉइंट ऐसा था कि ये बढ़ रही थी पॉइंट एट थ्री थी और वो था आपका ईपॉक नंबर एटी फाइव। तो यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस ईपॉक पे आपने रुकना है, ठीक है। यहाँ पे देखें आपकी एक्यूरेसी बढ़ी, फिर कम हुई, फिर बढ़ी, फिर कम हुई, फिर बढ़ी, फिर कम हुई, और यही काम आपके लॉस के साथ हो रहा है। So these kind of things happen whenever you do some learning here, ठीक है। अब ये तो तब था जब मैंने यहाँ पे हंड्रेड ईपॉक्स रखे। ईपॉक्स को हम बाद में देखेंगे क्योंकि ये एक बहुत बड़ी टेक्निक है जिसके थ्रू हम ईपॉक्स को एक स्पेसिफिक पॉइंट पे रोक भी सकते हैं कि फॉर एग्जांपल दस ईपॉक्स में अगर एक्यूरेसी इंक्रीज ना हो तो वहीं पे रोक दो। We can use call back functions. लेकिन बैच साइज जब हमने थर्टी टू रखा है तो हमारे पास एक्यूरेसी क्या आ रही है, इसको अगर मैं सिक्सटी फोर करता हूँ और यहाँ पे टेन ईपॉक्स में रन करता हूँ, लेट्स सी, अब आप चेक कीजिएगा कि मेरे पास दस ईपॉक्स के बाद एक्यूरेसी पॉइंट एट थ्री है, ठीक है। You can have a look. और अगर मैं इसी को थर्टी टू दोबारा से करता हूँ और इसको रन करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि एक्यूरेसी स्टिल एटी थ्री है, पॉइंट एट थ्री है। और अगर मैं रन ऑल करता हूँ यहाँ पे सो यू कैन सी कि आपकी एक्यूरेसी जो है वो पॉइंट एट ज़ीरो होगी। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि जब भी आप किसी एक Neural Network को ट्रेन करते हैं तो अगली इटरेशन पिछली इटरेशंस के बाद ही रन हो रही है, तो जितनी दफ़ा मैं इसे रन करूँगा एक्चुअली में वो पहले से ट्रेन हो चुका है और उससे अगले वाले ईपॉक्स चल रहे हैं। So every time you have to actually run these epochs, जब भी आप इन ईपॉक्स को रन करें कोशिश करें कि सारे के सारे ऊपर वाले दोबारा से रन करें and then re run these things. तो आप चेक करें कि एक्यूरेसी यहाँ से आपकी पॉइंट सेवन फाइव है। अगर मैं इनको दोबारा से रन करता हूँ you will see seven six से स्टार्ट हुआ, अब ये चला गया एट ज़ीरो तक। क्योंकि मैंने दो दफ़ा दस ईपॉक्स रन किए तो एक्चुअल में ये ग्यारह से ऑनवर्ड गया है। अब बीस चल चुके हैं, मैं दोबारा से इसे रन करूँगा तो ये तीसवां चल रहे हैं, ठीक है। तो आप चेक करें now these are running the thirty epochs. So usually आपके ईपॉक्स पिछली इटरेशन के बाद में ही रन करते हैं। सो मैं दोबारा से ऊपर वाले को दोबारा से रन करता हूँ, अब आप देखें कि आपकी एक्यूरेसी जो पहले दस ईपॉक्स में है वो ये है। अच्छा, ये भी आपको समझ आ गई। अब वर्बोस की वैल्यू ज़ीरो में अगर रखता हूँ तो क्या होता है, आप चेक करें हमारे पास कोई आउटपुट नहीं आई यहाँ पे सिवाय इसके कि वर्बोस ज़ीरो, और इसका मतलब कोई आउटपुट नहीं देनी। अगर मैं वन रखता हूँ वर्बोस की वैल्यू तो आप देखें कि हमारे पास ईपॉक्स रन करते हुए नज़र आते हैं and we can actually see कि लॉस कितना है, एक्यूरेसी कितनी है, ठीक है। और अगर मैं वर्बोस की वैल्यू टू रखता हूँ तो आप देखें कि हमारे पास बहुत ही मिनिमम इन्फॉर्मेशन आ रही है, ठीक है। ईपॉक्स पूरे चलते हुए नहीं हमारे पास आ रहे हैं and we can only see few things. तो इस वजह से most of the time people use verbose की वैल्यू वन कि आपने कितनी आउटपुट को यहाँ पे प्रिंट करना है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि किस तरीके से आपका जो है वो ईपॉक बनते हैं। I know कि, um, आपको एक कोड से मैं गो थ्रू करवा दूंगा, then it will be easier. फिर हम हाइपर पैरामीटर्स और बाकी चीज़ें भी देखेंगे, बट फॉर नाउ ईपॉक्स का मतलब है इटरेशंस, बैच साइज़ का मतलब है कि कितना सैम्पल साइज़ आप लेके उसको प्रोसेस कर रहे हैं, वर्बोस का मतलब है कितनी चीज़ें यहाँ पे प्रिंट करनी है। एक्स ट्रेन वाई ट्रेन आपको पता है, मॉडल डॉट फिट हमने यहाँ पे कर दिया। अब मैं यहाँ तक इसको दोबारा से रन करता हूँ ताकि हमारे पास जो है वो एक्चुअल में ये ईपॉक्स हंड्रेड है, हंड्रेड चला देते हैं। मैं ऊपर से दोबारा से रन करता हूँ ताकि डेटा सेट फ्रेश वाला आ जाए और हंड्रेड ईपॉक्स यहाँ पे हमारे रन करें। So now these hundred epochs are running, it will take some time and then we can see कि कितना टाइम लगा है। और इसका बेस्ट वे जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप यहाँ पे मैजिक कमांड टाइम वाली यूज़ कर लिया करें, something like this, and this will show you कि आपका टाइम एक्चुअल में कितना लगा है। और एट द एंड वो आपको सी पी यू टाइमर या जी पी यू टाइमर जो भी आपके पास है वो आपको बताएगा, and that will actually show you कि आपकी सिस्टम की स्पीड कितनी है, राइट। तो ये तीन चीज़, तीन चार चीज़ें जो मॉडल डॉट फिट के अंदर ज़रूरी थी ये मैंने आपको बताई एंड, uh, होपफुली आपको समझ आ गई होगी। नाउ यू कैन सी कि C P U, C P U time जो है वो तेरह सेकंड लगे हैं, इन टोटल मेरे पास सिक्सटीन सेकंड लगे हैं। आप अपना टाइम मुझे बताइएगा इस ई बुक, uh, इस नोटबुक को रन करने के बाद।
अच्छा, मॉडल ट्रेन हो गया, अब हमने उसे टेस्ट भी करना है। वही चीज़ दोबारा से लॉस और एक्यूरेसी, हमारे पास दो चीज़ें आती हैं। हम मॉडल डॉट एवेल्यूएट वाला फंक्शन यूज़ करते हैं और एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट, यानी कि एक्स टेस्ट जितने हमने रखे थे और वाई टेस्ट, हमारे पास जो वाई टेस्ट है उसकी वैल्यू के बेस पे। एक्स टेस्ट क्यों रखा कि ये मॉडल क्या करेगा, एक्स टेस्ट की वैल्यू के बेस पे वाई प्रिडिक्ट बनाएगा और उसकी बेस पे उसको कंपेयर कर लेगा वाई टेस्ट के साथ। तो this is all automatically done, आपको कोई मसला नहीं है। आपने सिर्फ X test and Y test लिखना है, ये मॉडल ऑटोमेटिकली प्रिडिक्ट करेगा और एक्स वाई टेस्ट के साथ उसको कंपेयर करेगा, यानी कि एक्स टेस्ट की वैल्यूज़ को प्रिडिक्ट करेगा और उसको वाई टेस्ट के साथ कंपेयर करके आपको लॉस एंड एक्यूरेसी दोनों देगा based on the model, uh, optim, uh, loss function, ये जो आपके पास है और आपके पास जो मैट्रिक्स है, इसकी बेस पे आपको बताएगा कि आपका लॉस फंक्शन और मैट्रिक्स जो है, मैट्रिक जो है एक्यूरेसी वो किस तरीके से आपके पास आ रही है। तो आप यहाँ पे उस एक्यूरेसी को प्रिंट भी कर सकते हैं, लॉस को भी प्रिंट कर सकते हैं, it's totally up to you. तो मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टेस्ट एक्यूरेसी को प्रिंट किया। If I want to print अपना loss function, so I can also do that. मैं इसको रन करता हूँ, आप यहाँ पे चेक करें कि टोटल में आपके पास जितने भी यहाँ पे लॉस एंड एक्यूरेसी आपके पास एट द एंड आई थी which was point zero four zero and point eight two, तकरीबन उतनी आपके पास यहाँ आनी चाहिए। बट यूजुअली व्हाट हैपन्स, जब आप उसको ट्रेन कर रहे थे ये, तो ये ट्रेनिंग लॉस है और ये ट्रेनिंग एक्यूरेसी है। जब आप एवेल्युएट कर रहे हैं तो ये टेस्टिंग लॉस है एंड टेस्ट एक्यूरेसी है। तो मैं इसको बोलता हूँ test accuracy and test loss. ये जो है आपका, ये है training loss and training accuracy. समझ आ गई बात की? सो यूजुअली व्हाट हैपन्स, जब भी आप काम करते हैं आपके पास दो किस्म के लॉसेज एंड एक्यूरेसी आती हैं। जब आप एक मॉडल को ट्रेन कर रहे हैं ये उस वक्त की एक्यूरेसी एंड लॉस है, और यहाँ पे जब आप एक मॉडल को टेस्ट कर रहे हैं तो ये उसकी एक्यूरेसी एंड लॉस है। ये दो चीज़ें माइंड में रखिएगा। इसकी मिसाल मैं ऐसे दे देता हूँ आपको कि जब आप किसी भी क्लास में बच्चों को, अ, पढ़ा रहे होते हैं तो आप क्विज़ लेते हैं या आप दिसंबर टेस्ट लेते हैं या आप, अ, सेमेस्टर टेस्ट लेते हैं। वो बच्चों को चेक करने के लिए होता है कि इनकी ट्रेनिंग ठीक हो रही है कि नहीं। फिर क्या होता है, आपके एनुअल एग्जाम आते हैं जो फाइनली टेस्ट करते हैं कि इनको कितना आता है। आप यही एनालॉजी यहाँ पे लगाएं कि जो ट्रेनिंग है इसका मतलब यह है कि छोटे-छोटे क्विजेज साथ-साथ चल रहे हैं, लॉस एंड एक्यूरेसी वहाँ पे मेजर हो रही है। फिर फाइनली जब एनुअल टेस्ट होता है तो उसके अंदर test loss and test accuracy भी आप मेजर करते हैं। होपफुली ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे अगर आप देखें हमारे पास हंड्रेड ईपॉक्स के बाद ये test loss and test accuracy है, ये ट्रेनिंग और दूसरी, अ, जो training loss and training accuracy से डिफरेंट होगी, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। और अगर आप चाहें तो, अ, ज़ाहिर बात है जब आप test loss and test accuracy देखते हैं सो it depends कि आपके पास एक्स टेस्ट का डेटा सेट कैसा आया हुआ है, ठीक है। अगर आप ऊपर से चेंज करेंगे इस एटी ट्वेंटी को तो यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया।
अब इसको हम देखते हैं कि हमने किस तरीके से इस पे काम किया है और हम एक ही स्निपेट के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें लगा के उसको भी एक तरीके से समझ सकते हैं कि हमारा मॉडल कैसे बना, मॉडल किस तरीके से हमारे पास फाइनल आया, training loss and training accuracy कितनी है और test accuracy and test loss हमारे पास कितना आ रहा है। यानी कि जितना भी ऊपर मैंने काम किया वो सारे का सारा यहाँ पे आएगा। और यहाँ पे मैं एक मैजिक कमांड टाइम की दोबारा से यूज़ कर लेता हूँ एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपको let's see all the steps in action within one snippet of code. मैं इसको रन करता हूँ और आपके पास टाइम भी आ जाएगा। ये सारे के सारे स्टेप्स वही हैं और हंड्रेड ईपॉक्स के साथ ही है। एंड here you go, आपके पास ये टोटल टाइम कितना लगता है एक Neural Network को ट्रेन करने में। इसके अंदर हम हिडन लेयर्स नहीं यूज़ कर रहे, इसी वजह से मैंने कमेंट आउट किया हुआ है। अगर हिडन लेयर्स यूज़ होंगी तो टाइम ज़्यादा लगेगा। सो, ये आपके पास जनाबे वाला अच्छा खासा टाइम इस पर लगना है and then you will see the final results. और सत्रह सेकेंड यहाँ पे लगे जो वर्ल्ड टाइम है सत्रह इशारिया चार सेकेंड। तो आपके पास कुछ इस तरीके से रिजल्ट्स आ जाएंगे and then you can have your result, finalize result कि ये आपके पास टेस्टिंग लॉस है, टेस्ट एक्यूरेसी, और ये आपका sorry training loss and training accuracy, और ये testing loss and test, test accuracy, ये दो चीज़ें आपके पास आ गई, ठीक है। And then you can also see कि अगर आपका जीपीयू काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, लेकिन उसके लिए मैं अगला छोटा सा लेक्चर आपके सामने लेके आऊँगा। So this is how you can actually make a simple neural network in TensorFlow. I know there are many concepts, इंशाल्लाह वो आने वाले दिनों में आपको क्लियर होंगे। हमारी हिकमत यह है सीखने की कि पहले कोडिंग को गो थ्रू किया जाए, जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं वो देखें, input layer, hidden layers, output layers, loss function, optimizer क्या होता है, फिर आपके पास एक मैट्रिक क्या होता है, कैसे एवेल्युएट किया जाता है, टेस्ट लॉस क्या है, टेस्ट एक्यूरेसी क्या है, ट्रेनिंग लॉस क्या है, ट्रेनिंग एक्यूरेसी क्या है, फिर इसके अलावा आपका डेटा सेट जो है वो किस तरीके से आप स्प्लिट कर रहे हैं, and how you can actually build a neural network using batch sizes, verbose क्या होता है। और फिर हमने ये भी देखा कि हमारे पास जो मॉडल के ईपॉक्स होते हैं वो कैसे रन करने हैं। यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अब अगले लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि जीपीयू अगर आपके पास है, यानी कि ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट अगर आपके पास है, आपने कैसे चेक करना है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, राइट।